Hello friends, आज का हमारा टॉपिक है Connecting Rod. आज हम जानेंगे कि Connecting Rod क्या होती है, इसका क्या function होता है, यह किस material की बनाई जाती है और इसका क्या कंस्ट्रक्शन है। साथ के साथ इस Connecting Rod में यूज़ होने वाली पिन को भी हम स्टडी करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि Connecting Rod क्या होती है। जैसा कि हमें इसका नाम सजेस्ट करता है, यह Connecting Rod है, यानी किसी चीज़ को कनेक्ट करती है, यानी यह हमें कनेक्शन प्रोवाइड करती है। यह कनेक्शन हमारा piston और crankshaft के बीच में होता है। crankshaft. इस Connecting Rod का मेन काम हमारा रेसिप्रोकेटिंग जो मोशन होता है, जो हमें piston से मिलता है, उसको यह रोटरी मोशन में ट्रांसफ़र करती है। रेसिप्रोकेटिंग मोशन है, इसको लीनियर मोशन भी कहा जाता है। यह हमें कहाँ से मिलता है? यह हमें piston के थ्रू मिलता है, piston के अप एंड डाउन मोशन से। यह हमारा piston Connecting Rod के थ्रू कनेक्ट होता है और यह Connecting Rod crankshaft को रोटरी मोशन देती है, जिसको हिंदी में वृत्तीय मोशन भी कहा जाता है। यह हमें crankshaft को दे दिया जाता है। अब हम समझते हैं कि यह किस material की बनाई जाती है। Connecting Rod हमारी माइल्ड स्टील की बनाई जाती है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एमएस भी कहा जाता है। अब यह एमएस जो माइल्ड स्टील है, यह हमारी किस प्रोसेस से बनाई जाती है? तो यह हमारा ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस से बनाई जाती है। अब हम अब हम माइल्ड स्टील क्या होता है और इसमें यूज़ होने वाला ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस क्या होता है, इसको थोड़ा सा समझते हैं। माइल्ड स्टील हमारा स्टील का एलॉय होता है, जिसके अंदर हम कार्बन कंटेन करते हैं। देखिए, स्टील हमारा तीन टाइप का होता है। पहला हमारा लो कार्बन स्टील होता है, मैं शॉर्ट फॉर्म में यहाँ मेंशन कर रहा हूँ, जिसके अंदर हमारी कार्बन की परसेंटेज जीरो से लेके जीरो थ्री परसेंटेज तक रहती है। यह हमारी कार्बन की परसेंटेज है। दूसरा हमारा मीडियम कार्बन स्टील होता है, जिसके अंदर हमारी परसेंटेज जीरो पॉइंट थ्री से लेकर जीरो पॉइंट सेवन परसेंट तक रहती है। सेम तीसरा हमारा हाई कार्बन स्टील होता है, जिसके अंदर यह परसेंटेज बढ़कर जीरो पॉइंट सेवन से ज़्यादा भी हो सकती है। अब देखिए, हमारे तीनों के अपने अपने यूज़ हैं। हम अपने इंजीनियरिंग लाइफ में जनरली माइल्ड स्टील का यूज़ करते हैं। हमारा लो कार्बन स्टील का प्रयोग ज़्यादातर हमारे piston की पिंस को बनाने में करा जाता है, जैसा हम अभी आगे स्टडी करेंगे। मीडियम कार्बन स्टील का प्रयोग हमारा हमारी Connecting Rod को बनाने में, Connecting Rod को conrod भी कहा जाता है, conrod को बनाने में, आपकी crankshaft को बनाने में, और भी हमारे यूटिलिटीज़ हैं लाइक एक्सल्स, उनको बनाने में किया जाता है। High speed high carbon steel का प्रयोग हमारा जनरली टूल्स बनाने में किया जाता है। देखिए इसके फर्दर भी होता है, वो हाई स्पीड स्टील होती है जिसका काम हमारा एडवांस टूल को बनाने में किया जाता है। इस तरह हमारा मीडियम कार्बन स्टील, स्टील का एक अलॉय है जिसके अंदर हमारी 0.3 से लेके 0.7% तक कार्बन रहता है। इसका प्रयोग हम क्रैंक Connecting Rod को बनाने में करते हैं। अब समझते हैं ये ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस क्या होता है। देखिए ड्रॉप फोर्जिंग प्रोसेस को हम ओपन डाई फोर्जिंग भी कहते हैं। ये क्या होता है, देखिए इसके अंदर मैं आपको एक डायग्राम से समझाता हूँ। इसके अंदर हमारा नीचे एनविल होता है जिसके ऊपर हमारा ये हमारा लोअर डाई होती है, लोअर डाई। इस डाई के ऊपर हमारी शेप बनी होती है जिस शेप में हमें material को ट्रांसफ़र करना होता है। इसके ऊपर हमारा देखेंगे, ये मैंने क्रॉस सेक्शनल व्यू से दिखाया है, ये हमारा वर्क पीस है। ये वर्क पीस हमारा हीट हीटेड पोजीशन में होता है। इसके ऊपर हमारा यहाँ पर एक हैमर होता है जिसे ड्रॉप हैमर कहते हैं। ये जनरली मशीन के थ्रू डाउनवर्ड मोशन दिया जाता है जिसका, जिसका टोटल वेट 2000 टन से भी ज़्यादा हो सकता है। इस हैमर के नीचे हमारी अपर डाई होती है। अब यह जब हैमर हाई इम्पैक्ट से इस हीटेड मेटल के ऊपर अपने इंप्रेशन डालेगा तो यह मेटल हमारी डाई की शेप ले लेगा। इस तरह हमारा यहाँ पे Connecting Rod बनाया जाता है, जैसा कि आपको इमेज में शो हो रहा होगा। अब हम दोस्तों इसकी कंस्ट्रक्शन को समझते हैं कि इसकी क्या कंस्ट्रक्शन होती है। तो हम अब पहले इसको थोड़ा समझते हैं। देखिए यह Connecting Rod है, इसके दो एंड है। ये बिगर एंड होता है जो हमारा नट एंड बोल्ट के थ्रू मिडल पोर्शन से, ये इसका मिडल पोर्शन है, नट, नट एंड बोल्ट के थ्रू ये अप हो जाता है। बाद में हम इसको नट बोल्ट के थ्रू टाइट कर देते हैं। इस बिगर एंड से हमारा crankshaft कनेक्टेड होती है पिन के थ्रू, जिसे हम crankpin कहते हैं। यानी हमारा बिगर एंड है जो, वो हमारा किससे कनेक्टेड होता है, यह हमारा क्रैंक शाफ्ट से कनेक्टेड होता है। यह किसके थ्रू होता है, इसको यूज़ करने के लिए हम crankpin का यूज़ करते हैं। सेम टिपिकल हमारा नीचे देखेंगे, ये हमारा स्मॉल एंड कहलाता है। यह स्मॉल एंड हमारा piston से कनेक्टेड होता है। अब यह किसके थ्रू होता है, यह हमारा जनरली gudgeon pin, जिसको wrist pin भी कहा जाता है, से piston से कनेक्ट किया जाता है।
अब हम इसको थोड़ा और फर्दर स्टडी करते हैं। अब देखेंगे इन दोनों कनेक्शन एंड के बीच में हमारा यहाँ पे शैंक कहलाता है। यह पोर्शन हमारा इसके अंदर आपको अगर मैं इस पोर्शन का मैंने यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल व्यू दिखाया है, यह जनरली आई शेप का होता है। यह आई शेप का क्यों होता है हम इसको अभी स्टडी करते हैं। और अब हम समझते हैं कि यह जो Connecting Rod है इसको बहुत सारे फोर्सेस को डील करना पड़ता है। यह फोर्सेस कौन से हो सकते हैं? यह हमारा टेंसाइल फोर्स होता है, इसमें हमारा कंप्रेसिव फोर्स भी लगता है और हमारा बेंडिंग फोर्स भी आता है। यह बेंडिंग हमारा बकलिंग में भी कन्वर्ट होता है। इन सभी फोर्सेस के कारण हमारा जो Connecting Rod है वो कैसा होना चाहिए? बहुत ज़्यादा अच्छी high strength का होना चाहिए। अब देखिए हमारा जो टेंसाइल फोर्स है, यह फोर्स हमारा कब लगता है? जब हमारा एग्जॉस्ट स्ट्रोक होता है। उस स्ट्रोक के दौरान हमारा piston ऊपर की तरफ मोशन करता है। यह जब ऊपर की तरफ मोशन करता है तब यह अपने आप में टेंसाइल फोर्स क्रिएट करता है। सेम हम यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स को थोड़ा देखते हैं। हमारा कंप्रेसिव फोर्स हमारा पावर स्ट्रोक के दौरान यूज़ होता है, क्योंकि उस समय हमें कंप्रेस करने की ज़रूरत पड़ती है, यानी हमारे piston को इतनी पावर चाहिए होती है कि वह हमारे कंप्रेस चार्ज को कंप्रेस कर ले, तो उस समय यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स लगती है। यह piston के थ्रू Connecting Rod में ट्रांसफ़र होती है। सेम हमारा यहाँ पे हाई लोड के कारण बेंडिंग भी क्रिएट होती है। अब हमारा यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको जाननी चाहिए। यहाँ पे हमारा देखेंगे कि जो शैंक है, ये जो एरिया, ये हमारा शैंक कहलाता है। इस एरिया का क्रॉस सेक्शनल व्यू कैसा होता है? आई शेप का होता है। ये क्यों किया जाता है? इसका, इसका जो मेन रीज़न है आई शेप का बनाने का, उसको हम बकलिंग को अवॉइड करने के लिए करते हैं, अवॉइड बकलिंग। अब ये हमारी बकलिंग को कैसे अवॉइड करता है? देखिए इस आई शेप के कारण हमारा जो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो बहुत कम हो जाता है। इस मूवमेंट ऑफ इनर्शिया के कारण ही यहाँ पे हमारी material की भी सेविंग होती है, क्योंकि हमारा यहाँ पे आई शेप है, तो यानी ये जो पोर्शन है आपका, जिसको मैं अभी इससे बना रहा हूँ, यह material हमारा क्या हुआ, ये हमारा material सेव हो गया। साथ साथ के साथ हमारा जो बकलिंग है वो भी अवॉइड हो गई। अब हम देखेंगे हमारे यहाँ जो फोर्स लगे थे, टेंसाइल फोर्स, कंप्रेसिव फोर्स और बेंडिंग फोर्स, इन फोर्सेस के कारण इस Connecting Rod के अंदर हमारी फेलियर होता है और वह फेलियर हमारा जनरली फटीग फेलियर होता है, फटीग फेलियर। अब हम इसमें यूज़ होने वाली पिन को समझते हैं। यहाँ नीचे देखिए मैंने gudgeon pin बनाई हुई है, जिसको मैंने अभी बताया था wrist pin भी कहा जाता है। सेम ऐसी crankpin भी होती है। अब इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है वो समझते हैं। देखिए ये अंदर से होलो होती है, जैसा आपको शो हो रहा होगा।
इन पिन का मेन काम हमारे piston को और crankshaft को कनेक्ट करना होता है। अब हम इसके material को समझते हैं, यह पिन हमारी किस material की बनाई जाती है। देखिए, जैसा हमने जब यहाँ पे material को स्टडी किया था तो हमने देखा था हमारा लो कार्बन स्टील ही हमारा piston रिंग को बनाता है, यानी हमारे ये लो कार्बन स्टील की बनाई जाती है। इसके अंदर थोड़ा हम एलोइंग एलिमेंट ऐड कर देते हैं ताकि उसकी स्ट्रेंथ और हो जाए। देखिए, लो कार्बन स्टील का बनाने के बाद हम इसके अंदर एक हीट ट्रीटमेंट करते हैं, जिसके कारण इसके अंदर बहुत ज़्यादा हार्डनेस आती है। उस हीट ट्रीटमेंट का नाम कार्बोराइजिंग है। देखिए, कार्बोराइजिंग क्या होता है, इसमें हम किसी ऑब्जेक्ट को कार्बन की प्रेजेंस में टेम्प एक निश्चित टेम्परेचर पे हीट करते हैं। उससे क्या होता है, कार्बन की प्रेजेंस में यह हीटेड material अपने अंदर कार्बन को एब्जॉर्ब कर लेता है और हार्ड एंड स्ट्रॉन्ग हो जाता है। अब देखिए, यह हमारा जो gudgeon pin है, जिसे रिस्ट भी पिन भी कहता है, यह piston से कनेक्ट होती है और यह piston कंटिन्यूसली इस connecting rod पे थ्रस्ट करता है, जिसके कारण इसके अंदर शियर स्ट्रेस डेवलप होती है। सेम हमारा जो बिगर एंड है वह हमारा crankshaft से कनेक्टेड होता है और यहाँ पर हमारी कंटिन्यूसली बेंडिंग डेवलप होती है, बेंडिंग स्ट्रेस। तो इसके लिए हमारा यह जो material है, इसका जो material है वो बहुत हार्ड होना चाहिए और स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, इसलिए हम इसको यहाँ पर का, इसको कार्बोराइजिंग की सहायता से बहुत हार्ड करते हैं। अब देखिए, हमारा जो यह रिंग है इसको स्नैप रिंग कहा जाता है। अब देखिए, ये जो हमारी gudgeon pin है, ये हमारी एक स्नैप रिंग आती है, उसकी सहायता से क्लैंप की जाती है। ये स्नैप रिंग दिखने में कुछ इस शेप की होती है, जो सेंटर से कुछ अंदर की तरफ होती है, जैसा कि आपको पिक्चर में शो हो रहा होगा।